दोस्तों, आप सभी के बहुत सारे कमेंट्स रिसीव होते हैं मुझे, जहाँ पे आप सभी का कहना होता है मैक्सिमम loan की रिक्वायरमेंट है। आपको लिटरली बता दूँ कि अगर आपको online loan की रिक्वायरमेंट है और आप सिर्फ केवाईसी document यानी आधार और पैन कार्ड सिर्फ सेल्फी देकर loan लेना चाहते हैं, बिना किसी इनकम प्रूफ, बिना किसी सैलरी स्लिप या फिर और कोई document के, तो सही बताऊँ तो आपको बड़ा loan नहीं मिलेगा उस समय। अगर आप एप्लीकेशन से loan ले रहे हैं, ऐप बेस्ड loan ले रहे हैं, तो ये धीरे धीरे इम्प्रूव होता है। आज की इस वीडियो में आपको मैं 10 ऐसे एप्लीकेशन के बारे में डिटेल प्रोवाइड करने वाला हूँ जो आज के टाइम में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जिनमें से कुछ क्रेडिट लाइन एप्लीकेशन है जिनका इस्तेमाल आप बार-बार कर सकते हैं एक बार अप्रूवल के बाद। वहीं कुछ ऐसे एप्लीकेशन भी हैं जहां से आप बड़ा loan ले सकते हैं। अगर आपको एक टाइम में बीस हज़ार या उससे ऊपर का loan चाहिए तो आप इन एप्लीकेशंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। इन एप्लीकेशंस की मदद से आप पाँच लाख रुपए तक का personal loan और लगभग एक लाख रुपए तक का क्रेडिट लाइन आसानी से ले सकते हैं। इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, ये वीडियो आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएगी और आपको जब भी कभी पैसों की ज़रूरत होगी अर्जेंटली आप इन एप्लीकेशंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। आज के डेट में प्ले स्टोर के ऊपर अगेन फिर से वही सेवन डेज वाले loan application पब्लिश होते जा रहे हैं और आप में से मेरे बहुत सारे भाई हैं जिनका हमेशा मुझे जो है कमेंट रिसीव होता है, मेल रिसीव होता है, मैंने जो है सेवन डेज वाला loan ले लिया है, मुझे बार बार कॉल आ रहा है। मैं कई बार बता चुका हूं कि हमेशा अवॉइड करिए। अगर आपको अर्जेंट पैसों की भी ज़रूरत पड़े ना तो आप किसी से पैसे उधार ले लीजिए, लेकिन सेवन डेज वाला loan application को इस्तेमाल मत करिए। ये इस वीडियो को एंड तक देखते हैं, जानते हैं, समझते हैं कि हमें किन एप्लीकेशंस का इस्तेमाल करना चाहिए। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है, छोटा सा रिक्वेस्ट हमेशा की तरह वीडियो को लाइक करने के साथ channel को सब्सक्राइब भी करिए ताकि आगे भी आपको इसी तरीके की इंटरेस्टिंग अपडेट हमेशा मिलती रहे। सबसे पहले तो हम बात करेंगे क्रेडिट लाइन loan application के बारे में। हालांकि इन सभी एप्लीकेशंस को मैं खुद भी इस्तेमाल करता हूं। तो पहला जो है यहाँ पे क्रेडिट लाइन, वो हाल ही में आया है फ्रीओ पे, जो कि चिल पे के नाम से जाना जाता था। अब फॉर्मली इसका नाम चेंज हो गया है, जो कि है चिल पे loan application. जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे ऑलरेडी मेंशन है पोस्टपेड यूपीआई एप्लीकेशन। जब आप यहाँ पे loan अप्लाई करते हैं तो बाय now पे लेटर का ऑप्शन के साथ थर्टी डेज का रीपेमेंट समय आपको यहाँ पे पे के बारे में ऑलरेडी मैंने आपको पहले भी बताया, बहुत सारी सर्विसेज हैं इनकी loan से संबंधित, लेकिन ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर के ऊपर मिल जाएगा, जो कि सिर्फ केवाईसी document के ऊपर आपको अप टू टेन थाउजेंड रुपीज़ का क्रेडिट लाइन प्रोवाइड करता है। ये क्रेडिट लाइन शुरू में छोटा होगा, रीपेमेंट करने के बाद धीरे धीरे इंप्रूव होता है। इस क्रेडिट लाइन एप्लीकेशन से आप कहीं पे भी स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। अगर आपके पास पैसा नहीं है, किसी भी क्यूआर कोड को आप स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। यूपीआई आईडी भी मिलता है जिसे आप अलग-अलग जगहों पे इस्तेमाल कर सकते हैं और पेमेंट कर सकते हैं। साथ में एप्लीकेशन बेस्ड भी आप पैसे खर्च कर सकते हैं इस एप्लीकेशन से।
अब दूसरा एप्लीकेशन है, उसे भी आप प्ले स्टोर से download कर सकते हैं और इस एप्लीकेशन का नाम है, आप सभी को पता है, लेजी पे। दोस्तों, इन सभी एप्लीकेशंस की बात करूँ तो काफ़ी लंबे समय से ये काम कर रहे हैं और जेन्युइनली आपको अच्छे तरीके से सर्विस प्रोवाइड करते हैं। जब भी पैसे आपके पास आ जाते हैं उसे आप रीपेमेंट कर सकते हैं। लेजी पे की बात करूँ तो काफ़ी दो तीन साल से मैं इसे इस्तेमाल कर रहा हूँ और अभी तक मुझे यहाँ पे टेन थाउजेंड रुपीज़ की क्रेडिट लाइन मिली हुई है। यूपीआई और क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट कर सकता हूँ। कई ढेर सारे शॉपिंग्स मैं करता हूँ और फिफ्टीन डेज के बाद उसे रीपेमेंट कर देता हूँ। मुझे एक्स्ट्रा एक भी रुपया नहीं लगता है। कभी अगर देरी हो भी जाती है तो मुझे कुछ एक पेनल्टी देनी रहती है, लेकिन अवॉइड करिएगा, कई बार ये क्रेडिट स्कोर के ऊपर दिखाई देता है। इसीलिए दूसरा एप्लीकेशन लेजी पे, जिसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं online, ऑफलाइन, क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं और यूपीआई के जरिए भी पेमेंट कर सकते हैं। अगर आपको कोई बिल पेमेंट करना रहेगा, कोई भी हो, तो आप इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब अगला एप्लीकेशन है जिसे आप प्ले स्टोर के ऊपर सर्च कर पाएंगे। इस एप्लीकेशन का नाम है दोस्तों सिंपल। जी हाँ, सिंपल पे लेटर। आज के डेट में मुझे यहाँ से ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का क्रेडिट लाइन मिला हुआ है और इस क्रेडिट लाइन को मैं ऑनलाइन शॉपिंग के लिए इस्तेमाल करता हूँ। इस एप्लीकेशन को फ़िलहाल अभी क्यूआर कोड और यूपीआई के ज़रिए जो है पेमेंट नहीं किया जा सकता है। इनमें कुछ सेलेक्टेड एप्लीकेशन है जिनका इस्तेमाल मैं कर सकता हूँ, जैसे कि ग्रोसरी के लिए या फिर बिल पेमेंट, रिचार्ज, ऐसे बहुत सारे काम जो कि डेली लाइफ में रिक्वायरमेंट पड़ते ही हैं, उन सभी का इस्तेमाल इस एप्लीकेशन से 15 डेज के लिए विदाउट इंटरेस्ट के ऊपर किया जा सकता है। कमाल की बात यह है कि सिर्फ केवाईसी करना है, किसी भी तरीके का इनकम प्रूफ अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है। अब अगले एप्लीकेशन की बात करूँ तो यहाँ पे अगला एप्लीकेशन है वो है बुलेट एप्लीकेशन। जी हाँ, हाल ही में आया bullet UPI credit line loan application ten thousand rupees की लिमिट प्रोवाइड करता है, लेकिन रीपेमेंट करने का समय आपको 15 डेज का यहाँ पे दिया जाता है, जो कि विदाउट इंटरेस्ट रहता है। सिर्फ केवाईसी करके आप 100% पेपरलेस प्रोसेस कंप्लीट करके loan ले सकते हैं। अच्छा एप्लीकेशन है, हाल ही में आया है। अगर आपको अचानक से पैसों की ज़रूरत पड़ती है तो आप इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इनमें से किसी भी एप्लीकेशन से पैसे आप अपने अकाउंट में भेज नहीं पाएंगे, कैश विड्रॉल नहीं कर सकते हैं। आप इनका इस्तेमाल करके कोई भी पेमेंट करना हो उसे जो है पे कर सकते हैं। अब अगला एप्लीकेशन है वो है छोटे loan के लिए। अगला जो नंबर है वो है ब्रांच एप्लीकेशन का। ये एप्लीकेशन भी आपको अच्छा खासा loan सर्व करता है और इंडिया के अलावा और भी कंट्रीज में इन्होंने loan सर्विस शुरू करी हुई है। अभी इंडिया के अंदर आप पचास हज़ार रुपये का loan ले सकते हैं छः महीने के लिए। यहाँ पे loan आपको बहुत अच्छे तरीके से दिया जाता है सिर्फ केवाईसी document के ऊपर। और अगर आपको इंस्टेंट पैसों की ज़रूरत हो और किसी loan application को आप इस्तेमाल करना चाह रहे हैं कम पैसों के लिए, तो आप ब्रांच को इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको अलग-अलग तरीके की जो है चार्जेस देखने के लिए नहीं मिलेगी और साथ में अप्रूवल भी बहुत ज़्यादा फास्ट है। इस एप्लीकेशन से सिविल भी चेक किया जा सकता है। तो ये पांच एप्लीकेशन छोटे loan के लिए, क्रेडिट लाइन के लिए। अब बात करते हैं बड़े personal loan के लिए आपको किन-किन एप्लीकेशंस को इस्तेमाल करना रहेगा।
अब अगला जो एप्लीकेशन है वो है नावी एप्लीकेशन। नावी के बारे में आप सभी को पता है, पाँच लाख रुपए तक का loan प्रोवाइड करता है। दस हज़ार रुपये से ये loan शुरू हो जाता है। छत्तीस महीनों का रीपेमेंट समय भी मिलता है। इस एप्लीकेशन से और भी कई सारे लोन्स लिए जा सकते हैं। बिना किसी एक्स्ट्रा एक्टिविटी के आपको loan मिल जाता है। हंड्रेड परसेंट डिजिटल प्रोसेस है। डॉक्यूमेंट्स जैसे कि आप देख पा रहे हैं, पैन कार्ड, आधार कार्ड की सिर्फ रिक्वायरमेंट होती है और आप किसी भी सिटी से loan अप्लाई कर सकते हैं। बेस्ट ऑप्शन हो सकता है अगर आपको personal loan की रिक्वायरमेंट है। खासा अगर आप देखिएगा तो कुछ मेट्रो सिटीज़ और पॉपुलर सिटीज़ हैं जिनमें कि आप loan आसानी से ले सकते हैं। किसी गांव से अगर आप बिलोंग करते हैं तो उस समय आपका loan हो सकता है रिजेक्ट हो जाए, तो ये बेस्ट ऑप्शन है। अब अगले एप्लीकेशन की बात करूं तो यहाँ पे अगला जो एप्लीकेशन है वो भी बहुत ज़्यादा फेमस और ट्रस्टेड एप्लीकेशन है, नाम है पेशेंस। पेशेंस में आपको बैंक स्टेटमेंट की रिक्वायरमेंट होती है। आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक स्टेटमेंट से आप पाँच लाख रुपए तक का loan ले सकते हैं। हालांकि सैलरीड प्रोफेशनल को loan यहाँ पे मिलता है, फिर भी आप यहाँ पे बैंक स्टेटमेंट अपलोड करके loan ले सकते हैं। अच्छा ऑप्शन है loan अगर आपको बड़ा रिक्वायरमेंट है। अगले एप्लीकेशन की बात करूँ तो यहाँ पे अगला जो एप्लीकेशन है दोस्तों वो है क्रेडिट बी। क्रेडिट बी बहुत अच्छे तरीके से loan सर्विस प्रोवाइड करता है। अगर आपका ऑन टाइम रीपेमेंट रहता है, क्रेडिट स्कोर अच्छा है, तो आप इस एप्लीकेशन से आप दो लाख रुपए तक का loan ले सकते हैं। साथ में कंज्यूमर ड्यूरेबल loan भी आपको यहाँ से मिल जाएगा। ये loan सिर्फ आपके KYC document, Aadhaar card, PAN card, selfie के ऊपर मिल जाता है। कई बार जब आप नया जो है लॉगिन करते हैं loan तो आपको बैंक स्टेटमेंट भी देना रहता है। इंटरनेट बैंकिंग वगैरह की रिक्वायरमेंट होगी। बहुत ही मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के साथ ये loan कंपनी सर्व करता है। अगले एप्लीकेशन की बात करूँ तो प्ले स्टोर के ऊपर आसानी से सर्च कर सकते हैं आप। एप्लीकेशन का नाम है मनी व्यू। दोस्तों मनी व्यू डायरेक्टली यहाँ पे loan आपको सर्व नहीं करता है, लेकिन आपके बेस्ट एलिजिबिलिटी स्कोर के ऊपर आपको यहाँ पे पाँच लाख रुपए तक का loan आसानी से मिल जाता है। मनी व्यू आपको कुछ एक सेलेक्टेड सिटी में loan सर्व करता है इंडिया के, लेकिन उनमें सभी पॉपुलर और मेट्रो सिटीज लिस्टेड हैं। यहाँ पे आपका ये एप्लीकेशन आपके सभी एक्सपेंसेस को भी ट्रैक करता है, जिनके बेसिस के ऊपर loan ऑफर आसानी से मिल जाता है, जिनको आप सिर्फ केवाईसी डॉक्यूमेंट को अपलोड करके ले सकते हैं। अगला एप्लीकेशन है जो कि प्ले स्टोर के ऊपर बहुत ही ज़्यादा फेमस है, का नाम है पेटीएम। आपको पता होगा पेटीएम ने हाल ही में लॉन्च किया है Paytm personal loan. Paytm personal loan से आप दो लाख रुपए तक का loan ले सकते हैं। साथ में आप क्रेडिट लाइन पोस्टपेड यानी एक लाख रुपए तक का आसानी से ले सकते हैं। यहाँ पे भी किसी भी तरीके का आपको एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स नहीं अपलोड करने पड़ते हैं, सिर्फ केवाईसी डॉक्यूमेंट अपलोड करने रहता है और आप इंस्टेंटली loan ले सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हमने जाना पांच ऐसे बेस्ट एप्लीकेशन जिनका इस्तेमाल करके आप क्रेडिट लाइन ले सकते हैं, छोटे loan ले सकते हैं, और पांच ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बात करी हमने जिनका इस्तेमाल करके आप बड़ा loan ले सकते हैं अगर आपको अचानक से पैसों की ज़रूरत होती है।
उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको अचानक से कभी इंस्टेंट पैसों की ज़रूरत पड़ती है तो आप इन एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं loan लेने के लिए। वीडियो अगर पसंद आई हो, लाइक और शेयर करने के साथ channel को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिए, ताकि आगे भी आप इसी तरीके की इंटरेस्टिंग अपडेट हमेशा देख पाएँ। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ दोस्तों फिर आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए।